ध्यान से देखो, पहला जो टॉपिक है Electric Force, Electric Force, इसमें फर्स्ट टाइप का जो क्वेश्चंस है वो E force on in different medium, different medium में ई फोर्स को कैसे हम डील करते हैं। एयर के लिए तो तुम्हें पता है, और वैक्यूम के लिए भी अप्रॉक्सीमेट टू एयर ही होता है, वहाँ भी one by four pi epsilon को नाइन इंटू टेन नाइन ही ले लेते हैं। वैक्यूम और एयर में जनरली सेम ही होता है। अदर मीडियम में क्या होगा, किस तरीके से इफेक्ट करो, पता है अदर मीडियम Electric Force जाके डिक्रीज ही होना है, बट मैथमेटिकली उसको कैसे रिलेट करेंगे, कैसे मैथमेटिकली देखना, वो चीज़ है, ठीक है। दूसरा टाइप जीरो टू है, तो system, system are in equilibrium, equilibrium, equilibrium with respect to Electric Force. कोई सिस्टम दिया हुआ है, दो तीन चार चार्ज दिया हुआ है, तो हर एक चार्ज क्या करेगा, एवरी पार्टिकल्स पे कुछ ना कुछ क्या करेगा, Electric Force अराइज करेगा। और अगर क्वेश्चन में मुझे दिया वो सिस्टम इक्विलिब्रियम में है, तो एवरी चार्ज पार्टिकल्स पे नेट फोर्स क्या होना चाहिए, किसके द्वारा, जैसे मान लो चार्ज पार्टिकल्स है, चार पार्टिकल्स दिया हुआ है, तो फोर्थ पार्टिकल्स पे निकालना है, तो बाकी तीनों की वजह से Electric Force उस पर क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। तो सिस्टम में जितने पार्टिकल्स हैं, अगर एवरी पार्टिकल्स पे चार्ज नेट फोर्स जीरो है तो हम क्या बोलेंगे सिस्टम को, इक्विलिब्रियम। बट वो, अ, नेट फोर्स किसके रिस्पेक्ट में देखना है, नेट फोर्स किसके रिस्पेक्ट में देखना है, Electric Force के रिस्पेक्ट में। जनरली Electric Force के रिस्पेक्ट में देखेंगे। अब कहीं पे जैसे पेंडुलम वाले टाइप में क्या होता है, कहीं पे मैकेनिकल फोर्स भी आता है, एम जी आ रहा है, टी कॉस थीटा आ रहा है, टेंशन आ रहा है, फ्रिक्शन आ रहा है, तो उसको भी कंसीडर करेंगे। तो सेकेंड टाइप का प्रॉब्लम इस पे आता है। टाइप जीरो थ्री, इसमें इसी के, इसी में देखेंगे, सो जैसे मान के चलो कभी टू पॉइंट चार्ज प्रॉब्लम आता है इसमें, टू पॉइंट चार्ज प्रॉब्लम, और इसमें होता है एक मल्टीपल पॉइंट चार्ज, यानी कि एन चार्ज, दो तरह का होता है। टाइप जीरो थ्री में टाइप ज़ीरो ज़ीरो थ्री में क्या होगा? तो मान के चलो कोई गिवन सिस्टम है, वो इक्विलिब्रियम में नहीं है, कोई गिवन सिस्टम है वो इक्विलिब्रियम में नहीं है, तुम्हें कह रहा है, सो मान के चलो सिस्टम में चार पार्टिकल्स है, जैसे सपोज that ये कोई सिस्टम हमने डिजाइन किया, यहाँ पे कोई चार्ज पार्टिकल्स है, यहाँ पे चार्ज पार्टिकल्स है, यहाँ पे, यहाँ पे। अभी कह रहा है ये सिस्टम में नहीं है और मुझे कह रहा है वन टू थ्री फोर। अब सबकी वजह से यहाँ पे हमने एफ नेट निकालेंगे तो कुछ ना कुछ एफ नेट क्या आएगा, not equal to zero. क्यों आएगा F net equal to zero? क्योंकि ये सिस्टम इक्विलिब्रियम में नहीं है at a point one, system equilibrium में नहीं है एट ए पॉइंट वन, तो F net equal to zero आएगा। बट अगर हमें इस सिस्टम को इक्विलिब्रियम में लाना है तो हमें कोई क्वेश्चन पूछेगा तो बताओ इस पर क्या, इसके आसपास क्या एडिशनल चार्ज लाए, मान चलो कुछ चार्ज यहाँ पे एक्स्ट्रा ले आए या एक्स्ट्रा ले आए, जिसके एडिशनल चार्ज की वजह से क्या होगा, इस नेट चार्ज पे जो फोर्स नेट आएगा उसको क्या करेगा, कैंसिल आउट करके जीरो करने की कोशिश करेगा। तो एक क्वेश्चन आता है जब system, system are not in equilibrium, equilibrium और system are not in equilibrium है तो उससे क्या हमें करना है, इक्विलिब्रियम बनानी है। सिस्टम इक्विलिब्रियम में नहीं है वो कैसे बना सकते हैं, वाया एडिशनल चार्ज। कोई ना कोई एडिशनल चार्ज को इंट्रोड्यूस करोगे और वही एडिशनल चार्ज के बारे में क्वेश्चन क्या करता है, पूछता है। तो वो एडिशनल चार्ज कितना इंट्रोड्यूस करेंगे जिसकी वजह से क्या होगा, वो सिस्टम इक्विलिब्रियम में आएगा। समझ में आ रहा है कि नहीं? लास्ट का जो एक प्रॉब्लम है जिसको कर रहे हो, जिसमें तुम्हें बहुत दिक्कत हो रहा है, वो कौन सा प्रॉब्लम है, पेंडुलम टाइप का problem. Pendulum type problem, pendulum type के प्रॉब्लम में क्या कर रहा है, तो दो चार्ज पार्टिकल्स होता है, वो एक दूसरे से क्या कर रहा है, हैंग कर रहा है। ये क्या हो रहा है, यहाँ से दो चार्ज पार्टिकल्स है, ये क्या रहा है, हैंग कर रहा है, यहाँ एक और चार्ज, चार्ज पार्टिकल दे दिया। अब कहेगा इसमें क्या हो रहा है, ये दोनों इक्विलिब्रियम में क्या है, एडजस्ट कर रहा है। यही तो दिया था अभी, एक वर्टिकल वॉल था, वर्टिकल वॉल पे एक चार्ज पार्टिकल को फिक्स कर दिया था, यहाँ भी चार्ज पार्टिकल्स को हैंग कर रहा है, फिक्स कहाँ कर रहा है, यहाँ पे हैंग कर रहा है। और हैंग करने का मतलब ये इधर तो आता ना, आ क्यों नहीं रहा है, क्योंकि इस पे इसके द्वारा कुछ ना कुछ फोर्स अप्लाई किया जा रहा है। ये भी चार्ज पार्टिकल्स, ये भी चार्ज पार्टिकल्स, तो इसके द्वारा इस पे कौन सा Electric Force ही आएगा ना। तो कोई ना कोई इधर का जो कंपोनेंट बन रहा होगा, टी इधर लगता है तो टी लग रहा है तो ये थीटा, तो ये भी थीटा, तो टी कॉस इधर, टी साइन इधर आ जाएगा, टी साइन थीटा। तो टी साइन थीटा के कंपोनेंट की वजह से ये एक्सट्रीम पोजीशन से मीन पोजीशन पे आना चाहेगा, बट आ क्यों नहीं रहा है? क्योंकि ये इस पे कौन सा फोर्स लगा रहा है? Electric Force लगा रहा है, जो उसको रिपेल करके क्या कर रहा है? टी साइन थीटा को इक्वेट कर रहा है, उसको आने नहीं दे रहा है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो उसका एनालिसिस है पेंडुलम टाइप के प्रॉब्लम्स में। क्लियर है? तो एक एक करके हम देखते हैं टाइप जीरो वन से कैसे करते हैं। तो सबसे पहला जो प्रॉब्लम है वो टाइप जीरो वन में, ध्यान से देखो, जब भी कोई फिजिक्स का फॉर्मूला आज पढ़ते हो, कुछ भी पढ़ते हो, उसको रिलेट किया करो। रिलेट करोगे तभी चीज़ों को सीखोगे। ध्यान से देखो, सिंपल क्या है कूलम्ब्स लॉ बताओ क्या है, बोलो।
K
One by four pi
epsilon naught into K
Q one Q two by R square, यही है ना। इसी one by four pi epsilon को क्या बोल रहे हो,
I K
के बोल रहे हो, डायलैक्ट्रिक। ये के क्या है?
dielectric constant
dielectric constant है क्या? के डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट है कुछ भी। के क्या है? के एक तरह का क्या है?
constant
constant है, डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट नहीं है। के कांस्टेंट है। K one K two R square के बारे में तुम्हें पता है। ध्यान से देखो कैसे हम इसको रिलेट करते हैं। ये किसके लिए है? एयर या एयर या वैक्यूम के लिए। एयर और वैक्यूम में जनरली इसी को यूज करते हैं। एप्सिलॉन not की वैल्यू याद रखना है, कितना होता है
nine into ten
epsilon not का?
eight point कुछ into ten
8.85 के आसपास होता है, इंटू टेन पर माइनस ट्वेल्व होता है। अब इसको डील किसमें करना है मुझे? अदर मीडियम में। तो ध्यान से देखो अदर मीडियम में कैसे होता है। अदर मीडियम में एक क्वांटिटीज डिफाइन होता है जिसको कहते हैं डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट। अब इसको, इसको सेम मत तुम मान लेना, नोटेशन यहाँ पे यूज कर रहे हैं हम, डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट। समझ में आ रहा है ना? इसको क्या यूज कर रहे हैं? Dielectric constant. ये वैल्यूज दिख रहा है सेम है नहीं सेम। इसमें one by four pi epsilon को हम क्या बोल रहे हैं? कांस्टेंट। एक कांस्टेंट उसका नाम दे दिए कि यहाँ पे के डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट है। ये डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट किसके लिए डिफाइन होता है? For a medium. Dielectric constant किसके लिए डिफाइन होता है? For a medium. Particular medium के लिए पार्टिकुलर डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट होएगा। अब ये डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट क्या है? तो डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट की वैल्यूज ऑलवेज ग्रेटर देन 1 होगा, ग्रेटर देन या इक्वल टू। अगर डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट एग्जैक्टली 1 कब हो जाएगा? जब वो एयर में है या वैक्यूम में है। डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट एग्जैक्टली 1 कब हो जाएगा? जब ये एयर में है या वैक्यूम में है, तो एग्जैक्टली 1 हो जाएगा। अदर मीडियम के लिए क्या हो जाएगा डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट? ऑलवेज ग्रेटर देन, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? अदर मीडियम के लिए डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट ऑलवेज क्या हो जाएगा? ग्रेटर देन वन हो जाएगा। क्लियर है? तो जब अदर मीडियम के लिए डायलैक्ट्रिक ग्रेटर देन वन हो जाएगा तो अब ये अदर मीडियम के लिए डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट को डिफाइन कैसे करते हैं उसको देखते हैं। तो डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट को कैसे डिफाइन करते हैं उसको हम देखते हैं। तो डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट इक्वल टू लिखते हैं K equal to epsilon upon epsilon naught. क्या लिखते हैं? एप्सिलन अपॉन एप्सिलन को क्या बोलते हैं? एप्सिलन नॉट को क्या बोलते हैं? पर
Free space.
Permittivity in free space. और ये क्या हो गया? परमिटिविटी इन, बोलो,
नहीं पता।
परमिटिविटी इन
नहीं पता।
अदर मीडियम। नॉट का मतलब क्या होता है? एक पर्टिकुलर मीडियम में दिया, फ्री स्पेस का मतलब क्या एयर में दिया रहेगा या वैक्यूम में दिया रहेगा। और एप्सिलॉन क्या हो जाएगा?
किसी भी
किसी भी पर्टिकुलर मीडियम में। अब हमने क्या देखा है, के की वैल्यू ऑलवेज क्या होता है? ग्रेटर देन वन या अप्रॉक्सीमेट टू। तो वन किस किस में होगा? जब एप्सिलॉन एप्सिलॉन not के इक्वल हो जाएगा तभी तो वन हो जाएगा। बट अदर मीडियम के लिए क्या डिफाइन होगा? अदर मीडियम में तो ऑलवेज ग्रेटर देन वन होता है ना। जैसे मान के चलो किसी अदर मीडियम के लिए हम बात करें, ग्रेटर देन वन की बात करें किसी अदर मीडियम के लिए, तो उसमें क्या होगा? एप्सिलॉन और एप्सिलॉन नॉट में किसकी वैल्यू ज़्यादा होनी चाहिए जिससे हमारा रिजल्ट ग्रेटर देन वन होना चाहिए?
एप्सिलॉन not की
एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू ज़्यादा होना चाहिए,
वो कैसे मल्टीप्लाई होकर ज़्यादा हो जाएगा ना। एप्सिलॉन की बड़ी होनी चाहिए।
एप्सिलॉन की वैल्यूज या एप्सिलॉन नॉट की वैल्यूज क्या होनी चाहिए?
बड़ी होनी चाहिए। छोटी। वो तो जितनी
काफ़ी ज़्यादा स्मॉल होना चाहिए। तो एप्सिलॉन की वैल्यू ऑलवेज किससे बड़ा होगा? एप्सिलॉन नॉट से बड़ा होगा।
not से।
और एप्सिलॉन है क्या? परमिटिविटी है किसमें? अदर मीडियम के लिए। क्लियर है कि नहीं? Epsilon greater than epsilon naught. तो अब देखो अगर अदर मीडियम के लिए हम बात करें तो अदर मीडियम के लिए जब हम करेंगे तो क्या आ जाएगा हमें? <clears throat> एप्सिलॉन इक्वल टू क्या आ जाता है? के एप्सिलॉन नॉट आ जाएगा ना। तो अदर मीडियम में, अदर मीडियम के लिए for other medium, other medium Coulomb's law क्या लिखोगे? One upon four pi epsilon. Other medium में तो एप्सिलॉन नॉट नहीं लिखेंगे ना, एप्सिलॉन लिखेंगे, Q one Q two by R square. तो यहाँ पे one upon four pi epsilon की जगह पे क्या डाल देंगे values? K epsilon naught Q one Q two by R square. ठीक है, तो अब क्या देख रहे हैं, ये वैल्यूज तो ऑलरेडी हमारे पास पहले से ही था ना, ये तो एफ एयर है ना, अपॉन के से डिफाइन हो गया है एफ मीडियम। नहीं समझ में आया? सो, किसी भी मीडियम में, और के की वैल्यू जो ऑलवेज क्या है, ग्रेटर देन वन है, तो एयर में जो रिजल्ट आ रहा है किसी भी Electric Force का, उससे मीडियम में क्या आएगा वैल्यूज, ऑलवेज घट के ही आएगा, क्योंकि के तो हमारा ऑलवेज क्या है, ग्रेटर देन वन है, तो इधर वैल्यूज क्या आएगा, डिक्रीज करके ही आया ना, डिक्रीजिंग ही आएगा ना। समझ में आया कि नहीं आया? तो के जो होता है डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट है, और यहाँ पे जो यूज करते हैं वन बाई फोर वो अलग के है, वो एक तरह का कांस्टेंट है कि उसको हमें ध्यान में नहीं रखना, वो तो just one by four pi epsilon की वैल्यूज है nine into eight by nine. अब यहाँ पे जो के आ रहा है वो एक डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट है, वो डिफाइन हो रहा है पर्टिकुलर मीडियम के लिए। तो समझ में आया मैथमेटिकल कैसे किया है यहाँ पे one by four pi epsilon कैसे F A R equal to. तो सिंपल अगर किसी भी मीडियम का अगर मुझे डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट पता है, किसी भी मीडियम का डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट पता है, या डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट नहीं भी पता, अगर एप्सिलॉन की वैल्यू भी दे देगा मुझे, तो एप्सिलॉन अपॉन एप्सिलॉन not करके क्या निकाल लेंगे, के निकाल लेंगे। उस के से उस फैक्टर को क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे। समझ में आ रहा है ना? तो टाइप जीरो वन वाला प्रॉब्लम समझ में आया। तो किस तरीके से किसी अदर मीडियम में Electric Force की वैल्यूज हमेशा हमें घट के आएगा, डिक्रीजिंग नहीं आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट वाला के वैल्यू से क्या होता है, वो डिवाइड हो जाता है। क्लियर है? अब दूसरा टाइप का प्रॉब्लम क्या था, क्या था बताओ? दूसरा टाइप का प्रॉब्लम क्या था,
ये वाला था Multiple charge, point charge, point charge,
क्या बोला? multiple charge, one charge, point charge, type zero two.
point charge,
ये क्या था? System are in,
equilibrium,
system are in equilibrium. System किसको बोलते हैं?
जो पूरा हमने हमारे पास चार्जेस हो, चार्जेस उसके
हाँ, तुम जो क्वांटाइजेशंस पढ़े हो या कंजर्वेशन पढ़े हो, वो एक आइसोलेटेड सिस्टम के लिए वैलिड है। कंजर्वेशन ऑफ चार्ज किसके लिए वैलिड है? अगर तुम आइसोलेटेड सिस्टम बना पाओगे तभी तो उस पर लगाओगे। जैसे माने चलो ये सोच रहे हो आइसोलेटेड सिस्टम है, तब ना बोल रहे हो सर हाँ इस पे जितना क्यू नेट जो होगा, क्यू नेट जो होगा वो क्या होगा, जीरो होगा। क्यू नेट का मतलब क्या होगा?
मतलब टोटल चार्ज,
जो टोटल चार्ज, चाहे वो इलेक्ट्रॉन्स के द्वारा आ रहा है या प्रोटॉन्स के द्वारा आ रहा, वो टोटल चार्ज, न्यूट्रॉन्स पे तो चार्ज ही नहीं होता।
चार्ज
समझ में आ रहा है ना? और एक तो आइसोलेटेड सिस्टम की बात करें, उसी सिस्टम की बात मैं भी कर रहा हूँ। तो अगर मैंने कोई सिस्टम बना लिया, जैसे मान के चलो मैंने सपोज एट एक equilateral triangle suppose at design कर लिया, इक्विलेटरल ट्रायंगल मतलब यहाँ भी कुछ प्लस क्यू है, यहाँ पे माइनस क्यू है, यहाँ पे प्लस टू क्यू है। तो ए बी सी हमारा क्या है, एक आइसोलेटेड सिस्टम है। ऐसा मान के चल रहे हैं इसके आसपास कुछ नहीं है, क्योंकि अगर इसको आइसोलेट नहीं करेंगे तो, तो बाहर के भी कुछ चार्ज पार्टिकल्स इस पर ग्रेविटेशनल भी लगा रहा होगा, कोई अदर इंटरेक्शंस भी तो लगा रहा होगा ना। तो हम इसको मान क्या रहे हैं, आइसोलेटेड सिस्टम। अब अगर ये आइसोलेटेड सिस्टम हमारा इक्विलिब्रियम में है, क्या है ये सिस्टम, इक्विलिब्रियम में। तो इक्विलिब्रियम का क्या मीनिंग हुआ था बताओ, ध्यान से देखो इक्विलिब्रियम का क्या मीनिंग होता है। जब कहेगा सिस्टम are in equilibrium, इसका मीनिंग क्या होगा, so sigma summation of force on A by B and C क्या होगा, जीरो। नहीं समझ आया? ए पे जो फोर्स लगेगा बी और सी, कोई दो ही चार्ज पार्टिकल्स है ना, और हम ये सिस्टम are in equilibrium किसके रिस्पेक्ट में बोल रहे हैं, Electric Force के रिस्पेक्ट में। हम सिस्टम are in equilibrium किसकी बात कर रहे हैं, Electrostatics की बात कर रहे हैं। चार्ज पार्टिकल्स दिया हुआ है तो आपस में कौन सा इंटरेक्शंस करेगा, इलेक्ट्रिक, Electric Force के करस्पॉन्डिंग इंटरेक्शंस करेगा। तो अगर हमारा ये सिस्टम इक्विलिब्रियम में है तो हम क्या बोलेंगे, force at A by B and C zero. अब हो सकता है इस पर एक अवे हो जाए, एक बार टुवर्ड्स हो गया, जो भी होगा सिस्टम are in equilibrium होगा। दूसरा क्या हो सकता है, अगर इस पे बात करें तो सिंपल क्या लिखेंगे, summation of F B by A comma C also zero. Third point क्या बोल सकते हैं, sigma F C by A comma B equal to summation का मतलब समझ रहे हो कि नहीं, तो दो फोर्स आ रहा है ना, जैसे मान के चलो ए पे फोर्स की बात करेंगे तो force on A by C किधर आएगा,
एक आएगा,
डायरेक्शन किधर आएगा,
एक तो नीचे की तरफ आएगा,
नहीं नहीं मैं क्या कौन सी फोर्स की बात कर रहा हूँ, force on A by C किधर आएगा,
अट्रैक्ट करेंगे
डायरेक्टर किधर जाएगा, इधर की इधर, इधर जाएगा।
इधर,
तो ये जो डायरेक्शन हो गया ये force on A by C हो गया। अब एक फोर्स तो ये भी लगेगा, ये कौन सा फोर्स होगा,
ये रिपेल कर जाएगा।
रिपेल करेगा, तो ये कुछ इस तरीके से आएगा कि नहीं आएगा, force on A by B. अब देख रहे हो ये दोनों फोर्स को अगर हमें वो करना है, सिस्टम को इक्विलिब्रियम में लाना है, तो इसका एफ नेट तो निकाल ही सकते हो ना। अगर इक्विलेटरल है तो सिक्सटी सिक्सटी सिक्सटी, तो यहाँ पे एंगल कितना बन जाएगा वन ट्वेंटी। इसका एफ नेट निकाल लोगे, पैरेललोग्राम लगाना आता है, लेकिन देखोगे यहाँ कुछ ना कुछ एफ नेट फोर्स आएगा कि नहीं आएगा, तो क्या सिस्टम इक्विलिब्रियम में होगा क्या? जो हम मान रहे हैं सिस्टम are in equilibrium, तो सिस्टम इक्विलिब्रियम में होगा नहीं होगा। इस पे एफ नेट जीरो नहीं आ रहा है, तो ये सिस्टम हमारा इक्विलिब्रियम में है क्या? नहीं है। अगर सिस्टम को इक्विलिब्रियम में करना है तो एक और चार्ज हमें लाना पड़ेगा, जो इस फोर्स को क्या कर दे। यहाँ पे मान के चलो हमने यहाँ पे क्या कर दिया, एफ नेट लिया है। अब एफ नेट जब आया जाएगा, ये पैरेललोग्राम को सॉल्व कर लोगे, एफ नेट आ जाएगा। इसके डायरेक्शन अपोजिट डायरेक्शन में कोई अगर इसी के इक्वल का कोई फोर्स आ जाए तो हमारा क्या हो जाएगा, सिस्टम इक्विलिब्रियम में हो जाएगा। तो जब भी कोई भी वर्ड कहीं पे लिखा हुआ है सिस्टम are in equilibrium, तो ध्यान से देखो एवरी पार्टिकल्स जो एक्सपीरियंस कर रहा है Electric Force, वो नेट Electric Force जीरो है या नहीं है। अगर नहीं है तो वो लाइंस नहीं लिख सकता है, और अगर लिखा है तो इसका मतलब अंडरस्टूड क्या है, तो सारे चार्ज पार्टिकल्स के द्वारा उ-, उस पार्टिकल। अब कभी-कभी कहते हैं point B are in equilibrium, तो point B are in equilibrium का मतलब क्या हुआ, पॉइंट बी का ही सारा चार्ज, अ, फोर्स क्या होगा, जीरो होगा। सिर्फ यही लाइन ट्रू होगा कि नहीं होगा, पूरा सिस्टम इन इक्विलिब्रियम नहीं दिया है, सिर्फ बोल रहा है point B are in equilibrium. Equilibrium का रियल मीनिंग समझ में आया? Point B are in equilibrium का मतलब क्या हुआ, तो सिर्फ चार्ज पार्टिकल्स बी ही इक्विलिब्रियम में है, तो ए एंड सी के साथ तो कोई कंडीशंस नहीं है ना। A and C may be equilibrium, may not be equilibrium, but अगर मेरे को एक वर्ड दे रखा है सिस्टम आर इन इक्विलिब्रियम, तो हम क्या बोलेंगे, ए भी इक्विलिब्रियम में है, बी भी इक्विलिब्रियम में है और सी भी इक्विलिब्रियम में है। तो net force A B and C पे क्या होगा, जीरो, समेशन बोलेंगे। क्लियर हुआ इक्विलिब्रियम का रियल मीनिंग क्या होता है? अब प्रॉब्लम पे आते हैं। तो सिंपल कहीं भी वर्ड अगर इक्विलिब्रियम दिया हुआ है तो ध्यान से करने की चीज़ है। अब सबसे पहले देखते हैं टू पॉइंट चार्ज को। तो अगर कभी टू पॉइंट चार्ज देखेंगे तो फिर मल्टीपल पॉइंट, अभी जैसे मैंने एग्जांपल्स लिया था मल्टीपल पॉइंट को तुमको समझाने के लिए, बट हम देखते हैं अभी टू पॉइंट चार्ज को सबसे पहले। सो टू पॉइंट चार्ज को कैसे डील करेंगे। टू पॉइंट चार्ज में कोई प्रॉब्लम नहीं है। टू पॉइंट चार्ज में क्या करते हो जनरली बताओ, एक चार्ज पार्टिकल्स यहाँ पे ले रहे हो, एक चार्ज पार्टिकल्स यहाँ पे ले रहे हो, कितने कॉम्बिनेशन सेट हो सकते हैं? हो सकता है यहाँ पे प्लस क्यू ले लूँ, यहाँ पे प्लस टू क्यू ले लूँ, एक कॉम्बिनेशन प्लस प्लस। दूसरा क्या कॉम्बिनेशन सेट हो सकता है, यहाँ पे प्लस क्यू, यहाँ पे माइनस टू क्यू, तो यही कॉम्बिनेशन सेट हो सकता है ना, या तो पॉजिटिव पॉजिटिव या पॉजिटिव निगेटिव। और एक कॉम्बिनेशन क्या सेट हो सकता है, यहाँ पे भी माइनस क्यू और यहाँ पे माइनस टू क्यू, यही तीन कॉम्बिनेशन सेट हो सकता है ना। अब अगर इस सिस्टम को मुझे इक्विलिब्रियम में लाना है, मान के चलो ये ए पॉइंट है, ये पॉइंट बी है, अब ये सिस्टम इक्विलिब्रियम में कब रहेगा? अभी तो सिस्टम इक्विलिब्रियम में ही रहेगा। ए पे जितना फोर्स लग रहा है, बी भी तो उतना ही फोर्स इधर लगाएगा ना। देखो ए पे कितना फोर्स लग रहा है, यहाँ पे अगर हम इस लाइन को ज्वाइन करें तो क्या लिखेंगे, इस पे ये कौन सा फोर्स लगेगा, force on B by A.
रिपल्सिव नेचर का होगा। अब अगर हम यहाँ पे बात करें force on A by B, तो वो किधर नेचर का होगा? इधर आएगा, force on A by B इधर ही आएगा कि नहीं आएगा? तो ये ऑलरेडी इक्विलिब्रियम में है कि नहीं है? दोनों का मैग्नीट्यूड सेम हो जाएगा, इक्विलिब्रियम में सेटअप, सेटअप है, समझ में आ रहा है ना? अब प्लस क्यू और माइनस टू क्यू, इसमें भी क्या है, प्लस टू क्यू के वजह से देखेंगे तो क्या किधर फोर्स आएगा, इसके वजह से देखेंगे तो किधर आएगा, ए और B, plus Q minus two Q, attractive nature का, force on B by A attractive nature का हो जाएगा। इस पे अगर देखें तो force on, force on A by B वो किधर आएगा, इधर, force on A by B, ये भी क्या है, इक्विलिब्रियम में है कि नहीं? एक इधर लग रहा है, एक इधर लग रहा है, और दोनों का मैग्नीट्यूड क्या होगा आपस में, सेम होगा। थर्ड वाले में बात करें तो ये भी इक्विलिब्रियम में, कैसे,
फ़ंक्शन हो जाएगा।
रिपल्सन हो जाएगा, रिपल्सन हो गया, फोर्स किधर लगेगा, एक इधर, फोर्स बी बाई ए, और इधर क्या लगेगा, force on A by B. तो ये टू पॉइंट चार्ज अगर किसी सिस्टम में है तो वो जनरली क्या होता है, इक्विलिब्रियम में होता है। अब इस इक्विलिब्रियम को हमें डिस्टर्ब भी करना होता है। तो मान के चलो अगर इक्विलिब्रियम को डिस्टर्ब किया और फिर से एक नया स्टेबल इक्विलिब्रियम बना रहे हैं, तो इक्विलिब्रियम को पूछेगा चार्ज पार्टिकल्स को कहाँ फिट करें। जैसे अभी ये सारे क्या है, इक्विलिब्रियम में है। मान के चलो इक्विलिब्रियम को डिस्टर्ब कैसे करोगे, जब इस लाइन ऑफ चार्ज पे कोई चार्ज पार्टिकल्स इंट्रोड्यूस करोगे। लाइन ऑफ चार्ज क्या होता है, यही होता है इसका लाइन ऑफ चार्ज। इसको क्या बोलोगे, line of charge, line of control नहीं, line of charge. Line of charge का मतलब क्या हुआ, ए से बी के बीच ये इनसाइड हो गया, बट इसके आउटसाइड में भी तो कोई चार्ज लाई कर सकता है। अब मान के चलो कोई एक पार्टिकुलर केस के लिए हम देखते हैं, एक केस को डील करेंगे, एक, एक ही केस से बाकी केसेस को हम क्या करेंगे, रिलेट कर लेंगे। सो मान के चलो मेरे को दिया रहेगा, सो टू पार्टिकल सिस्टम है और टू पार्टिकल सिस्टम में दो चार्ज आपस में इक्विलिब्रियम है, ये ए था, ये बी था। अब इस पे प्लस क्यू और इस पे प्लस टू क्यू, यही दिया हुआ है। अब इस पे अगर कोई यहाँ पे कोई चार्ज पार्टिकल्स इंट्रोड्यूस कर दे प्लस क्यू सपोज that, और हमें क्वेश्चन पूछ रहा है प्लस क्यू इस तरीके से इंट्रोड्यूस कर रहा है, सो अभी भी ये क्या है, सिस्टम इक्विलिब्रियम में है। और पूछेगा क्यू का नेचर बता दो और मैग्नीट्यूड बता दो। नेचर बता देगा, क्या क्या क्वेश्चन पूछेगा,
नेचर
नेचर, नेचर का मतलब क्या होगा, पॉजिटिव होगा या निगेटिव होगा। और क्या पूछेगा, मैग्नीट्यूड पूछेगा। और क्या पूछ सकता है, and distance, distance where placed, जिस पॉइंट पे तुम क्या कर रहे हो इसको प्लेस कर रहे हो। हो सकता है वो इनसाइड पॉइंट हो या आउटसाइड पॉइंट हो। जैसे मान के चलो इनसाइड पॉइंट होगा या आउटसाइड पॉइंट होगा, वो कैसे मुझे पता चले। तो मान के चलो जब इसको तुम प्लेस कर रहे हो तो क्या देखो ये सिस्टम इक्विलिब्रियम भी रहना चाहिए, ये पार्टिकल्स भी इक्विलिब्रियम में रहना चाहिए और ये खुद भी इक्विलिब्रियम पे रहना चाहिए। यहाँ पे देख रहे हो प्लस क्यू और माइनस क्यू अवे हो जाएगा, प्लस टू क्यू प्लस इधर आ जाएगा। तो इस पार्टिकल्स पे इस दोनों की वजह से मे बी इक्विलिब्रियम हो सकता है। पॉसिबिलिटीज तो है ना, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है। ये मान के चलो मैं सी ले लिया तो सी पे क्या हो जाएगा, एक charge particles force on, force on C by A इधर लग जाएगा, force on C by B इधर लग जाएगा, तो मे बी चांसेज है इक्विलिब्रियम हो जाए। अब मेरे को अगर ये डिस्टेंस को माने चलो इसके बीच का कोई डिस्टेंस दिया रहेगा, सपोज that कितना डिस्टेंस दिया रहेगा, सपोज that 1 metre दिया हुआ है, इसको एक्स ले लेंगे, इसको 1 माइनस एक्स लेके हम कर सकते हैं और देख लेंगे कहाँ पे स्टेबल हो जाएगा।
वन
तो इनसाइड में, लेकिन क्या ये इस पॉइंट पे देखते हैं इस दोनों की वजह से स्टेबल इक्विलिब्रियम हो रहा है कि नहीं हो रहा है। इस पॉइंट पे भी देखोगे तो क्या हो जाएगा, इस पे भी प्लस चार्ज, इस पे भी प्लस चार्ज, तो अबे इस पे और इस पे क्या हो जाएगा,
प्लस चार्ज
ये भी अवे हो जाएगा। तो ये सिस्टम में रह पाएगा इक्विलिब्रियम में, पॉइंट ए वाला पार्टिकल सिस्टम में रह पाएगा। तो यहाँ पे कोई ना कोई चार्ज इसके अपोजिट में आना चाहिए, क्योंकि अगर मुझे एक ऐसा चार्ज इंट्रोड्यूस कर रहे हैं जिसके वजह से ये पूरा सिस्टम इक्विलिब्रियम में हो, तो हमें तो देखना पड़ेगा ना, ये, ये और ये तीनों क्या होना चाहिए आपस में, एक्सीड, एक, एक, क्या हुआ, इक्विलिब्रियम में हो, तो तीनों पे नेट फोर्स क्या होना चाहिए, जीरो होना, होना चाहिए।
ज़ीरो इक्विलिब्रियम ज़ीरो
समझ में आ रहा है ना? तो जब कोई दो चार्ज पार्टिकल्स सेम नेचर का है तो कहाँ पे चार्ज इंट्रोड्यूस करेगी सिस्टम इक्विलिब्रियम में रहे, कहाँ पे करेंगे? जब दो चार्ज पार्टिकल्स सेम नेचर का है तो क्वेश्चंस यही है, सो नेचर तुम्हें ढूंढना है। कितने केस बनेंगे टोटल, कितने केस बताया? तीन केस, प्लस प्लस के लिए, माइनस माइनस के लिए और किस किस के लिए, प्लस माइनस के लिए। तुम्हें क्या क्वेश्चंस दे रहा हूँ ध्यान से सुनो, प्लस प्लस के लिए, प्लस माइनस के लिए और माइनस माइनस के लिए, तीनों केस में तुमने एक बार पॉजिटिव यहाँ पे इंट्रोड्यूस करके देखना है इनसाइड, एक बार पॉजिटिव आउटसाइड इंट्रोड्यूस करके देखना है, एक बार नेगेटिव इनसाइड इंट्रोड्यूस करके देखना है, एक बार नेगेटिव इनसाइड आउटसाइड इंट्रोड्यूस करके देखना है। किस कौन सा केस इक्विलिब्रियम नहीं सेट कर पाएगा जिसमें दोनों फोर्स एक ही डायरेक्शन में, एक ही डायरेक्शन में आ जाए। तो दोनों फोर्स एक ही डायरेक्शन में हो जाएगा तो वो चार्ज पार्टिकल्स कभी भी इक्विलिब्रियम में नहीं होगा। तो इसको एनालिसिस करने का है। समझ में आ रहा है ना? कौन कौन सा केस? प्लस प्लस करका और क्या माइनस माइनस करके और प्लस माइनस करके। फिर हम इस पर एक कंक्लूजन सेट करेंगे। समझ में आ रहा है ना? तो समझ में आया कैसे सिस्टम टू पॉइंट चार्ज को कैसे सोचते हैं? बर्मा सर में कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, एक दो क्वेश्चंस इक्विलिब्रियम पे दिए हुए हैं, तो उसमें सोचने आना चाहिए। और सोचेगा कैसे? जब इस दो चार्ज पार्टिकल्स के बीच तुम आर्बिट्रेरी चार्ज को सेट करने की कोशिश करोगे। कौन कौन सा? प्लस प्लस, एक बार इनसाइड एक बार, तो तुम्हें कंक्लूजन मिल जाएगा इनसाइड में स्टेबल करेगा या आउटसाइड में हो जाएगा ये। तो टोटल जितने केस बनेंगे अलग अलग तुमने डायग्राम्स ड्रॉ करने हैं, उसको सॉल्व करना है। फिर जाके न्यूमेरिकल्स लग जाएगा। फिर न्यूमेरिकल्स इसमें टू पॉइंट चार्ज पे यही न्यूमेरिकल्स आता है, बच्चा रट लेता है, सो पॉजिटिव पॉजिटिव के बीच इनसाइड रखना चाहिए कि आउटसाइड रखना चाहिए, तो वो नहीं कंक्लूजन। कंक्लूजन को पहले तुम खुद एनालिसिस करोगे, फिर क्या करोगे, उसके कंक्लूजन को जनरेट करोगे। समझ में आया? हाँ क्लियर है? ये टू पॉइंट चार्ज का प्रॉब्लम है। टू पॉइंट चार्ज के बाद अभी हम देख रहे हैं सो हमारा सिस्टम इक्विलिब्रियम में हो रहा है। पहले भी इक्विलिब्रियम में था, अब कोई चार्ज पार्टिकल्स इंट्रोड्यूस करे तो अभी सिस्टम में क्या है, इक्विलिब्रियम में है। यही क्वेश्चन एक्सटेंड करता है मल्टीपल पॉइंट ऑफ चार्ज पे। जैसे मान के चलो तुमने क्वाड सॉल्व किया होगा। क्वाड क्या होता है, जिसमें चार साइड्स होते हैं, जैसे ए बी सी और डी दिया हुआ, तो चार साइड्स होते हैं। क्वेश्चंस क्या पूछता है, तो मान के चलो इस पे प्लस क्यू है, इस पे प्लस टू क्यू है, इस पे प्लस फोर क्यू है, तो यहाँ पे कौन सा चार्ज इंट्रोड्यूस करे जिसके वजह से इस पे जो चार्ज पार्टिकल्स ओ पे कोई चार्ज पार्टिकल्स दे देगा, जैसे मान लो तेरे में दे देगा suppose that minus Q coulomb का है, तो ये आपस में क्या हो गया, पॉइंट ओ के रेस्पेक्ट में क्या हो, इक्विलिब्रियम में हो। ध्यान से, इक्विलिब्रियम दो तरह का होता है, एक सिस्टम इक्विलिब्रियम होता है, एक पॉइंट इक्विलिब्रियम होता है। नहीं समझ में आ रहा? एक सिस्टम इक्विलिब्रियम होगा, सिस्टम इक्विलिब्रियम तो एवरी पार्टिकल्स को देखना पड़ेगा ना, और पॉइंट इक्विलिब्रियम में
पॉइंट
जैसे इस पॉइंट को देखना पड़ेगा। जैसे मुझे बोल रहा है पॉइंट ओ जो है इक्विलिब्रियम में रहना चाहिए, चार्ज पार्टिकल्स ओ जो हो वो इक्विलिब्रियम में है, इसका मतलब चार्ज पार्टिकल्स ओ पे जो नेट फोर्स है वो क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। तो इसके वजह से देख लेंगे इस पर कितना फोर्स लग रहा है, इसके वजह से देख लेंगे, इसके वजह से देख लेंगे, इसके वजह से, उससे ये क्यू की वैल्यू नहीं आ जाएगा। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? तो उस क्यू की वैल्यू को चलिए सॉल्व कर लेंगे। तो ध्यान से क्या समझ में रखना है, तो इक्विलिब्रियम टू टाइप्स का होगा। इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम का जो है टू टाइप है, कौन कौन सा?
बताओ, एक पॉइंट इक्विलिब्रियम होगा, पॉइंट इक्विलिब्रियम, और एक कौन सा होगा? System equilibrium, system equilibrium, system equilibrium, पूरा सिस्टम ही हमारा इक्विलिब्रियम है। तब तो हमें एवरी पार्टिकल्स पे चेक करना पड़ेगा, और अगर वो पार्टिकुलर पॉइंट इक्विलिब्रियम बोल रहे हैं तब तो सिर्फ उस पॉइंट पे चेक कर लो, तो बाकी की वजह से नेट फोर्स क्या होना चाहिए? जीरो होना चाहिए। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? ये पॉइंट इक्विलिब्रियम का क्वेश्चन हो गया। तो पॉइंट आर इन इक्विलिब्रियम है, तो फिर हम कैसे क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे? क्लियर है? तो इस तरीके से प्रॉब्लम जो है सिस्टम आर इन इक्विलिब्रियम होगा, ऑलरेडी इक्विलिब्रियम में था, अब नया चार्ज इंट्रोड्यूस किए तो सिस्टम ऑलरेडी इक्विलिब्रियम में होगा, तो उसको देखना पड़ेगा एवरी पार्टिकल्स जो एक्सपीरियंस करेगा वो फोर्स क्या होना चाहिए? जीरो होना चाहिए। तो ये सिस्टम आर इन एक इक्विलिब्रियम का क्वेश्चन है। नेक्स्ट जो टॉप, अ, टाइप थर्ड में हमने देखा, टाइप टू में देखा, अब टाइप थर्ड को देखते हैं। टाइप थर्ड में क्या है? तो एक इक्विलिब्रियम, एक अनस्टेबल इक्विलिब्रियम सिस्टम दिया, अनस्टेबल सिस्टम दिया हुआ, अनस्टेबल सिस्टम। तो अनस्टेबल जैसे ही सिस्टम दिया तो मुझे पता चल गया सिग्मा एफ नेट की वैल्यू इसमें क्या होना चाहिए, नॉट इक्वल टू। अब इसमें भी होगा unstable system with respect to एक पार्टिकुलर पॉइंट के बारे में करा या सिस्टम, सिस्टम में तो हर एक पे नेट फोर्स क्या होगा, जीरो होगा, net force not equal to zero होगा। हो सकता है किसी पार्टिकुलर पॉइंट पे भी पूछ दें, तो उसमें पॉइंट सिस्टम के अकॉर्डिंग सोचेंगे तो उस पार्टिकुलर पॉइंट पे नेट फोर्स क्या होगा, नॉन जीरो होगा। अब अगर इसको इक्विलिब्रियम में सेट करें, इसको, इस अनस्टेबल इक्विलिब्रियम को हमने क्या करना है, स्टेबल, स्टेबल इक्विलिब्रियम में कन्वर्ट करना है। तो अनस्टेबल को स्टेबल में बनाने के लिए हमसे फिर से क्या करना पड़ेगा, कुछ ना कुछ एडिशनल चार्ज क्या करेगा, इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा। अभी तक क्या था, सिस्टम में ऑलरेडी कुछ चार्ज हमें दिया रहता था। जैसे मान के चलो एक ट्रायंगल ले लेते हैं, तो इस ट्रायंगल पे plus Q plus two Q और यहाँ पे मान लेते हैं प्लस थ्री क्यू। तो क्या होगा अगर ए बी सी और हमें बोल रहा है सी आर एट इक्विलिब्रियम, तो C point C are at equilibrium, तो find charge introduce on line A B. कह रहे पॉइंट सी को इक्विलिब्रियम में रखने के लिए हमें ए बी के मिडल में या ए बी के सेंटर में कौन सा चार्ज इंट्रोड्यूस किया जाए और कहाँ पे इंट्रोड्यूस किया जाए।
समझ में आ रहा है ना? और किस नेचर का होगा? Introduce on line A B, A B के मिडल में डाल दिया, सपोज that middle में डाल दिया। तो हमने क्या करना है, इसके मिडल पॉइंट पे कोई चार्ज इंट्रोड्यूस करना है, तो बाहर से कोई ना कोई एडिशनल चार्ज लाना पड़ेगा। अब ध्यान से क्या देखोगे, तो इस पे फोर्स तो इधर लग रहा है, इस पे क्या लग रहा है, इधर लग रहा है, तो इस पे किधर फोर्स आएगा, इधर आएगा कि नहीं आएगा? इसी फोर्स को हमें नेट करना है। तो बताओ इस पे पॉजिटिव है तो इस पे कौन सा फोर्स लाएं, तो ये
नेगेटिव
निगेटिव लाओगे।
रिपेल करें
इस पे कौन सा यहाँ के force on C and D में किस नेचर का चार्ज यहाँ पे आया जिसकी वजह से इस एफ नेट को ये क्या कर दे, जीरो कर दे। कौन सा चार्ज लाओगे, पॉजिटिव लाओगे।
पॉजिटिव
तो इस पॉजिटिव और इस पॉजिटिव के बीच क्या होगा, एक रिपल्सन होगा। रिपल्सन की वजह से क्या होगा, नीचे आएगा। तो यहाँ पे हमने कोई पॉजिटिव चार्ज लाना है, तो जैसे ही पॉजिटिव चार्ज लाओगे तो क्या हो जाएगा, ये इधर आ जाएगा। और जैसे ही पॉजिटिव चार्ज लाओगे ये इधर आए तो सिस्टम हमारा क्या हो जाएगा, इक्विलिब्रियम में हो जाएगा। इस दोनों को इक्वेट करके हम इसका मैग्नीट्यूड भी फाइंड आउट कर सकते हैं। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? तो ध्यान से देखो सिस्टम क्या है, सिस्टम को बढ़िया से देखो। कंजर्वेशन ऑफ चार्ज यहाँ भी वैलिड रहेगा, तो ध्यान से देखो सिस्टम are in equilibrium है या सिस्टम are not equilibrium है। इस तरह की प्रॉब्लम्स को करने का बेनिफिट है। ये टाइप जीरो थ्री आ गया। अब एक टाइप जीरो टू कौन सा बचा, टाइप जीरो फोर कौन सा बचा, पेंडुलम वाला। पेंडुलम वाले प्रॉब्लम में तुम्हें ज़्यादा प्रॉब्लम्स होता है। पेंडुलम देखो टाइप जीरो फोर को कैसे डील करेंगे। टाइप जीरो फोर पेंडुलम में ध्यान से देखो बहुत प्रॉब्लम होता है। मान के चलो दिया रहेगा कहीं से फिक्स है, एक चार्ज पार्टिकल्स यहाँ पे दिया हुआ है और सपोज that एक चार्ज पार्टिकल्स हमें यहाँ पे दिया हुआ है, ये स्टेशनरी है, ये सपोज that ऐसे ही मूव कर रहा होगा ना। तो यहाँ पे जब एक और चार्ज पार्टिकल्स है और क्या रहा है, ये हवा में है, हवा में ही है ना, तो कहने का मतलब ये आना किधर चाह रहा था, एक्सट्रीम पोजीशन से किधर आएगा ये, ये इधर आना चाह रहा था, तो इधर क्यों नहीं आ रहा है, क्योंकि इस पे इधर की तरफ, और हमें कह रहा है सिस्टम are in equilibrium. तो देखो सिस्टम are in equilibrium का क्या मतलब है, तो इस पॉइंट ए और पॉइंट बी पे नेट फोर्स क्या होना चाहिए, जीरो। नेट का क्या मतलब होता है, तो सिग्मा एफ एक्स की वैल्यू क्या होना चाहिए, जीरो। ये एफ एक्स का मतलब हॉरिजॉन्टली बोल रहा हूँ मैं, एफ एक्स का मतलब क्या होगा, हॉरिजॉन्टली ना। एंड सिग्मा एफ वाई की वैल्यू भी क्या होना चाहिए, तब जाके एफ नेट जीरो होगा। ये वर्टिकल बोल रहा हूँ। अच्छा, सिग्मा एफ एक्स जीरो का मतलब इस पे जीरो फोर्स है, नेट जीरो है। तो हो सकता है एफ एक्स में कुछ इधर लग रहा है, कुछ इधर लग रहा है, कुछ ऊपर लग रहा है, कुछ नीचे लग रहा है। तो ये होता है एफ एक्स समेशन का मतलब, और फोर्स लगना ही नहीं। एक होता है force, net force zero, direction हो सकता है अपोजिट हो जाए, तो वही एफ एक्स और एफ वाई जीरो कहाँ पे, with respect to point, with respect to point A and B. तभी हम बोल सकते हैं ये सिस्टम किसमें है, इक्विलिब्रियम में। अब हमें सिर्फ उतना ही चेक करना पड़ता है। अगर हम एनालिसिस, तो मैं क्यों बोलता हूँ बार बार एनालिसिस करो चीज़ों को। अब मुझे क्या देखना है, सो ए पॉइंट पे कौन कौन सा फोर्स लग रहा है। तो जब ए का हमने देखा तो ए पे तो नीचे के लिए तरफ क्या लगेगा, एम जी लगेगा, और ऊपर की तरफ क्या लग रहा है, बॉडी का टेंशन लग रहा है। ये टी और एम जी आपस में इक्वल है। लेफ्ट हैंड साइड कोई फोर्स लग रहा है, अब मान के चलो इस पर प्लस दे रखा है पॉजिटिव, और इस पर भी मान के चलो प्लस टू क्यू दे रखा है, तो एक रिपल्सन क्रिएट होगा। तो वो रिपल्सन फोर्स इसको किधर एक्सपीरियंस करेगा, जैसे force on A by B करे तो किधर होगा, इधर force on A by B होगा कि नहीं होगा, रिपल्सन फोर्स क्रिएट होगा। यही तो लग रहा है, इसी तरह तो सिस्टम मुझे दिखेगा। इसके वजह से ये इधर भागना चाहेगा, समझ में आ रहा है ना यार। तो इधर भाग रहा है तो इधर अगर कोई वॉल सपोर्ट कर दे, अभी तुमसे क्या पूछा था मैं, तो इधर कौन सा फोर्स लगा, यहाँ वॉल लगा हुआ है कि नहीं, वॉल फिक्स है तो इसको भागने दे रहा है क्या, इधर नहीं भागने दे रहा है कि नहीं दे रहा है। मान के चलो इधर वॉल लगा दिया, मान के चलो तो इस फोर्स को क्या करेगा, ये एफ वॉल काउंटर कर देगा। एफ वॉल का कौन सा कंपोनेंट, नॉर्मल, समझ में आ रहा है ना। मान के चलो यहाँ पे हमने एक वॉल क्रिएट कर रखा है, समझ में आ रहा है क्या हो रहा है। तो जब भी कोई सिस्टम इक्विलिब्रियम है तो तुम्हें दिखना चाहिए। यहाँ पे अगर वॉल क्रिएट कर रहा है तो ये वॉल क्या करेगा, उसको पॉइंट ए को काउंटर कर देगा। क्लियर है कि नहीं क्लियर है। ये पॉइंट बी बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। पॉइंट बी में हमें क्या दिया रहता है, ये एंगल भी दिया हुआ है, तो टेंशन तो इधर भी सेम ही लगेगा ना, जो रोप यहाँ पे वही रोप से यहाँ पे हम डिजाइन किए हैं, तो इसका, इसके क्रॉसपॉन्डिंग का तुम्हें एंगल पता हो जाएगा। कितना लिखोगे एंगल, कितना लिखोगे बताओ,
जो टी हो गया टी साइन थीटा।
ये, ये, ये थीटा हो जाएगा ना पहले, तो इधर वाला कंपोनेंट क्या हो गया, अगर हम बी पे देखें तो बी पे फोर्स के बारे में बात करें तो क्या हो जाएगा, ऐसे हो गया टेंशन, ये हो गया ना टेंशन। तो टेंशन का ये वाला कंपोनेंट, ये वाला कंपोनेंट, और नीचे, नीचे क्या लगेगा, एम जी, मास तो वही लगेगा। ये जो थीटा आने की वजह से इधर क्या लग जाएगा, टी टी कॉस थीटा, और इधर क्या जाएगा, टी और इस पे इधर क्या लग रहा है, कौन सा electric force on B by A.
साइन Force electric force
अब हमें दिख रहा है ये सिस्टम इक्विलिब्रियम में है, और ये भी दिख रहा है कि नहीं तुम्हें सिस्टम इक्विलिब्रियम में। अब मुझे रियल मीनिंग पता चल गया। अब इसी में से किसी पैरामीटर को कोरिलेट करके हमें क्वेश्चन का आंसर देना है। तो जब तक तुम्हें सिस्टम इक्विलिब्रियम में ना दिखे तब तक प्रॉब्लम को हैंडल मत करो। समझ में आ रहा है? जब तक सिस्टम इक्विलिब्रियम में ना दिखे तब तक प्रॉब्लम को हैंडल ना करो। अब देखो कैसे करते हैं इसको, ये समझ में आया? अब इसी में से दोनों में से कोई एक्सप्रेशन, दोनों एक्सप्रेशन काम का हो सकता है, दोनों एक्सप्रेशन। जैसे मैक्सिमम में ये देखो क्या, इसको इक्वेट करोगे क्या आ जाएगा, T cos theta equal to क्या आ जाएगा, एम जी, और क्या आ जाएगा, T sine theta equal to क्या आ जाएगा,
force
force on B by A. ये Electric Force है कि नहीं, इसको तो इक्वल कर दोगे K Q one Q two by R square. मान के चलो अगर क्वेश्चन में मुझे टेंशन नहीं दिया हो, ध्यान से सुनना, if tension is not given और हमें कुछ प्रॉब्लम्स पूछ रहे हैं, अगर क्वेश्चन में टेंशन दिया ही नहीं है तो क्या कर दोगे, टेंशन को एलिमिनेट नहीं कर सकते हो। कैसे?
एलिमिनेट क्यों करेंगे कॉमन लेके कर लेंगे।
अरे क्यों कॉमन लेंगे, सिंपल से अगर टेंशन मुझे दिया नहीं है तो टेंशन को क्या रहे, टेंशन की वैल्यू दिया नहीं तो हमें क्वेश्चन पूछ देगा बताओ क्योंकि एफ का फोर्स बताओ कितना फोर्स लगेगा, तो टेंशन को हमें एलिमिनेट, क्वेश्चन में दिया ही नहीं टेंशन, तो क्या करोगे, टेंशन को एलिमिनेट कर देंगे। कैसे, फर्स्ट डिवाइड बाय सेकेंड कर दो या सेकेंड डिवाइड बाय फर्स्ट कर दो, इससे क्या हो जाएगा?